मान लीजिए दोस्तों आपके पास कोई कर्मचारी आया है आपकी कंपनी में काम करने के लिए और आपको उसको रजिस्टर्ड करना है यूनिफाइड पोर्टल के अंदर यानी epf के अंदर, और उसके पास पहले से ही UAN number है, तो आप किस तरीके से उस व्यक्ति को रजिस्टर्ड करेंगे यूनिफाइड पोर्टल के अंदर, वही आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि आप किस तरीके से उस व्यक्ति को रजिस्टर कर सकते हैं जिसके पास पहले से ही UAN number है। दोस्तों मैं रोहित रजोदिया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चलिए दोस्तों मैं लेके चलता हूं आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और वहां बताऊंगा सिंपल स्टेप में कि अगर कोई व्यक्ति पहले से ही UAN number है उसके पास, तो आप उस व्यक्ति को किस तरीके से रजिस्टर्ड कर सकते हैं अपने यूनिफाइड पोर्टल के अंदर। चलिए दोस्तों हम चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर। दोस्तों हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और यहाँ पे हमें सर्च करना होगा गूगल में यूनिफाइड पोर्टल। जैसे ही हम यूनिफाइड पोर्टल सर्च करेंगे हमें पहले ही लिंक को ओपन करना है। जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राइट साइड में आपको देखने को मिल रहा होगा आपका यूज़र नेम और पासवर्ड। आप यहाँ से अपना यूज़र नेम डालें, उसके बाद पासवर्ड डालें और साइन इन पे क्लिक करें। साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप क्रॉस करें और कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आपका नाम, राइट साइड में नाम, डिटेल्स फर्म की सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल रही होगी। दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, home, member, establishment, payment, dashboard, user admin, online services, A V R Y. हमें दोस्तों जाना है मेंबर्स में। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा दूसरा ऑप्शन। मेंबर्स में जाने के बाद रजिस्टर इंडिविजुअल, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, यहाँ पे दोस्तों पहले से ही नो वाले ऑप्शन पे क्लिक होके रखा है, लेकिन दोस्तों हमें यहाँ पे जाना है यश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम यश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पूछ रहा है UAN number, जो एम्प्लॉय का UAN number था पहले वाला, वो हम यहाँ पे डालेंगे। दोस्तों UAN number डालने के बाद आपको उसका नाम डालना है जो आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है एज पर आधार, और उसके बाद दोस्तों उसका आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे फिल करना है और डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद दोस्तों आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करोगे यहाँ पे लोडिंग लेता है एक दो सेकंड का। दोस्तों जैसे ही आपने वेरीफाई पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा मेंबर डिटेल मैच। दोस्तों हमने यहाँ पे नाम सही डाला था, डेट ऑफ बर्थ है एक्यूरेट डाला था, जेंडर सही है, आधार कार्ड का जो नंबर है वो एक्यूरेट डाला था। दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं, देखिए अगर मान के चलिए आपने यहाँ पे नाम में कुछ गड़बड़ कर दी, मान के चलिए, और यहाँ पे आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा मेंबर नेम मिसमैच, यानी कि आप जो भी डिटेल्स आधार कार्ड के हिसाब से नहीं डालेंगे या उनके UAN number में जो पहले से डिटेल रजिस्टर्ड है आप उस हिसाब से नहीं डालेंगे तो यहाँ पे आपको मिसमैच देखने को मिलेगा कुछ ना कुछ। यानी कि अभी देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा नेम मिसमैच या डेट ऑफ बर्थ भी कभी-कभी हो जाता है। मान के चले हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी गलत डाल देते हैं, ठीक है, उसके बाद आधार कार्ड भी गलत डाल देते हैं। अब आप वेरीफाई पे क्लिक करें और देखिए यहाँ पर तीनों चीज़ें आपको मिसमैच दिखाने लगा है, member name mismatch, member DOB mismatch और मेंबर आधार मिसमैच। तो दोस्तों हमें सबसे पहले तो यहाँ पे करेक्ट डिटेल डालनी है, जो हमारे पुराने UAN number में डिटेल्स है वही आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद दोस्तों आप वेरीफाई पे क्लिक करें। जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे डिटेल्स मैच हो गई है। उसके बाद आप ओके पे क्लिक करें। ओके पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें पहले से ही फिल करती हुई नज़र आएंगी, जैसे Aadhaar card, name, date of birth, male, father's name, PAN card हमें यहाँ पर डालना नहीं है। जब हम new employee register करते हैं तो हमें ये सारी चीज़ें डालनी होती हैं, लेकिन हमारे पास पहले से ही UAN number है तो हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर डेट ऑफ ज्वाइनिंग डालना है, कब से वह कर्मचारी आपके पास आया है। उसके बाद ईमेल आईडी है तो डाल दीजिए, मंथली epf वेजेस ये ज़रूर आपको डालना है। दोस्तों यहाँ पर पैन कार्ड का जो केवाईसी है वो ऑलरेडी दिखा रहा है कि वो यूएन से केवाईसी अप्रूव्ड है। उसके बाद देखिए दोस्तों आधार कार्ड भी ऑलरेडी दिखा रहा है। उसके बाद दोस्तों हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, सीधे हमें सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होता है और यहाँ से पूछ रहा है are you sure you want to save the member details. यहाँ पे हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमें दिखा रहा है मेंबर रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली। और देखिए दोस्तों यहाँ पे ये हमारा नीचे आ गया है और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा होगा कि ये हमने जो एम्प्लॉय को रजिस्ट्रेशन किया था वो सक्सेसफुली सेव हो गया है। दोस्तों इस तरीके से आप नए कर्मचारी को रजिस्टर्ड कर सकते हैं jiske pass पहले से ही UAN number है। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों राइट साइड में आपको बेल आइकन का नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा होगा, उसको भी आप ऑन कर दें, जिससे भविष्य में जो भी वीडियो आएगी वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहेगी। धन्यवाद।